आपका शनि खराब होना शुरू हो चुका है।
कैसे पता चलेगा कि शनि खराब चल रहा है?
अगर आप शराब पीते हैं तो आपका शनि खराब,
लेदर की कोई चीज हमें गिफ्ट करे तो हमें लेनी नहीं चाहिए।
बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए। कपड़े उधार मांगते हैं तो आपका शुक्र और शनि दोनों खराब है। शनि खराब होता है काले नीले रंग के कपड़े पहनने से।
जैसे बात करें शनि की, तो शनि से भी लोग बहुत घबराते हैं। तो आ, कैसे पता चलेगा कि शनि खराब चल रहा है, और शनि अगर खराब हो जाता है तो क्या उपाय हो सकता है जिससे हम बेटर कर सकते हैं उसको?
शनि खराब है तो उसका सबसे पहले कारण तो आप खुद हैं, क्योंकि शनि आपके जीवन में discipline को रिप्रेजेंट करता है। जो व्यक्ति अपनी लाइफ के अंदर अनुशासन को छोड़ देता है, सुबह जल्दी उठना बंद कर देता है, अपने से बड़ों को बदतमीजी से बात करता है, अपने कामों के अंदर डीलेनेस लेकर आता है, अपने समय पर बताए हुए समय पर जिस जगह पर नहीं पहुंचता, तो that is the activation of कि आपका शनि खराब होना शुरू हो चुका है। ये छोटी-छोटी हरकतें आपके शनि को खराब करती हैं। अब इसी चीज में बड़ी ले लीजिए, अगर आप शराब पीते हैं तो आपका शनि खराब है, ठीक है।
हम्म।
अगर आप किसी के कपड़े उधार मांगते हैं तो आपका शुक्र और शनि दोनों खराब है।
ओ।
अगर आपकी कुंडली के अकॉर्डिंगली शनि Negative है तो आपको शराब की लत दिलवा देगा, इंडिकेशंस करा देगा, चाहे अनचाहे आपके फ्रेंड सर्कल के द्वारा आपके पास चमड़ा पहुंच जाएगा, आपको बेल्ट मिल जाएगी, आपको लेदर का बैग एज अ गिफ्ट मिल जाएगा, आपको, आपको अच्छा लगेगा, लेदर की घड़ी मिल जाएगी, but you will feel proud कि यार मेरे दोस्त ने गिफ्ट किया।
हम्म। हम्म।
नहीं, आपका शनि अब खराब होने शुरू हो चुका है। इसका मतलब क्या होगा कि आपकी लाइफ के अंदर एग्जीक्यूशन रिजल्ट आना धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे।
तो मतलब लेदर की कोई चीज हमें गिफ्ट करे तो हमें लेनी नहीं चाहिए?
बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए।
ओके।
अगर परिवार में गिफ्ट है तो अलग बात है, परिवार के लगा यारा दोस्तों में गिफ्ट चल रहा है तो नहीं।
हम्म।
शनि खराब होता है काले नीले रंग के कपड़े पहनने से।
ओके।
काला रंग क्या है? काला रंग एक ऐसा रंग है जो अगर किसी व्यक्ति को अट्रैक्शन चाहिए उसको काला रंग पहनना चाहिए।
हम्म।
आप पार्टीज में जाएं, आप रोज काला पहने, आप घर में हैं, आप नौकरी पे आ रहे हैं, आप बिजनेस पे आ रहे हैं, जो व्यक्ति काला नीला रंग का कपड़ा पहनेगा वो कुछ नहीं करेगा, वो सिर्फ अपने जीवन में संघर्ष बढ़ाएगा, सिर्फ हार्ड वर्किंग बढ़ेगी, पूरे ऑफिस में सबसे ज्यादा काम करेगा और सबसे ज्यादा सुनेगा।
हम्म। ओके।
ये शनि का रिप्रेजेंटेशन ब्लैक और ब्लू से दिया जाता है।
हम्म। ओके।
इसलिए ऑफिस में Parduman जी कौन सा कपड़ा यूज करें?
हम्म।
ऑफिस के अंदर सबसे बढ़िया अगर आप यूज करना चाहते हैं, आप सिंपली व्हाइट रंग के कपड़े पहने, आपका दिमाग शांत रहेगा।
ओके।
इसलिए अपने astrology के अंदर देखा होगा कि एक वास्तु में रेमेडी आती है कि जो भी बॉस चेयर होती है उस पर व्हाइट रंग का टॉवल बिछाया जाता है, राइट।
यस यस जी।
तो ये उसकी छोटी छोटी टिप्स है।
ओके, सो आपने अभी बताया है कि कपड़े अगर आपको कोई फ्रेंड से उधार नहीं लेने चाहिए।
ये जो मैंने पॉइंट आपको बताया, जितने भी लोग आपका पॉडकास्ट देख रहे हैं उन सब लोगों के लिए है।
हम्म।
दो गलतियां जीवन में करना बंद कर दीजिए।
हम्म।
सबसे पहली गलती, आप अपना सूर्य अपने खुद से खराब करते हैं। जिस भी व्यक्ति का शुक्र खराब है, चाहे अनचाहे वो ये दो गलतियां करता है। पहली गलती, वो अपने कपड़ों को यूज करने के बाद अनसेटल्ड वे में कहीं टांग देगा।
ओके।
ठीक है, या अलमारी में उनको अगर सीधा है तो इसका उल्टा करके रख देगा, या इसको सिर्फ फोल्ड करके कहीं कोने में फेंक देगा।
हम्म।
आप अपना शुक्र खराब कर रहे हैं। जब शुक्र खराब है तो लाइफ में तो बात ही मत करो ना लग्जरी, कंफर्ट, अबंडेंस की।
हम्म।
सूर्य भी इससे खराब होता है। कैसे?
हम्म।
सूर्य आपकी एक रूह है, आपके सोल को सूर्य बोलते हैं। आपके शरीर के अंदर, आपके बॉडी के अंदर आत्म तत्व को सूर्य बोला जाता है। अगर आप अपने कपड़ों को रोज यूज करते हैं, जस्ट फॉर एग्जाम्पल आपने आज ये कपड़ा पहना और कल फिर ये कपड़ा पहन लो, चलो कल मत पहनो, दो दिन बाद फिर पहन लो, पर बिना धुला पहन लो, आपका सूर्य खराब होने लग जाएगा।
हम्म। हम्म। ओके।
ठीक है, क्यों?
हम्म।
आपका आज जब आप एक एक छोटा सा एग्जाम्पल है, अगर आप कभी भी दिया जलाते हैं, दिया जलाते हैं, हमें क्या लग रहा है कि वो दिया जल रहा है, पर कॉन्स्टेंटली एक when I was in six class में मैंने साइंस का एक एक्सपेरिमेंट किया था कि एयर हैव एन ऑक्सीजन।
जी। हम्म।
एक बहुत सिंपल एक्सपेरिमेंट है, छोटे बच्चे भी जानते हैं, उनके माता पिता भी जानते होंगे कि एक हम ना एक पानी का एक वो ले लेते हैं बकेट, थोड़ा चौड़ा टाइप, कुछ बाटअप टाइप, ठीक है, उसके अंदर हम एक छोटा कप रखते हैं कांच का, एक बड़ा कप रखते हैं, दोनों में हम लोग मोमबत्तियां जलाते हैं, ठीक है, और उसको ऊपर से ढक देते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। ओके।
जो बड़े वाला है वो दो मिनट के बाद बुझेगा, और जो पानी लेवल है, क्योंकि पानी में भी तो ऑक्सीजन है, वो पानी की ऑक्सीजन को ऊपर खींच लेगा।
हम्म। जी।
बहुत सिंपल एग्जांपल है, घर पर लोग करते भी हैं, बच्चों को समझाने के लिए भी करते हैं।
जी जी।
तो ये जो चीज़ मैंने आपको बताई, ये इस पॉइंट ऑफ व्यू से है कि जो हमारा सूर्य होता है वो हमारी 24 घंटे शरीर के अंदर, हमारे इस कपड़ों के अंदर रूह है।
हम्म हम्म हम्म।
90% घर की महिलाएं ये गलती करती हैं कि इन्हीं कपड़ों को यूज करने के बाद उनका पोछा बना देती हैं, राइट।
यस।
तो उनके पति की हालत, उसके घर में फाइनेंस की हालत उस पोछे की तरह है जब तक उस कपड़े को वो इस्तेमाल कर रही है।
ओके।
इसलिए हमेशा शास्त्रों में बताया जाता है कि अपना कपड़ा किसी को नहीं देना चाहिए। आजकल ट्रेड चल रहा है, कपड़ा छोटा हो गया तो काम वाले को बांध कर दे दिया, पैंट छोटी हो गई बच्चों की पैंट कभी नहीं देना।
जी। तो क्या करना चाहिए उन कपड़ों का?
बहुत बढ़िया, क्या करना चाहिए? जो भी कपड़े आप लोगों ने पहन लिए हैं और आपको लगता है कि we just need to discard it, हमें इसको नहीं पहनना, उन कपड़ों को नमक के पानी से धोइए और उसके बाद कहीं दे दीजिए,
हम्म। ओके। कोई दिक्कत नहीं होगी।
क्योंकि आपने हमारे शरीर में हमारा ओरा है ना, आप कपड़ा उतारेंगे तो उसमें आपकी स्मेल होगी, राइट, हमारी रूह इसमें होती है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
इसलिए बोला जाता है कि जैसा आप कपड़ा पहनते हैं उसी प्रकार से आप, अब मैं जीन्स पैजामे में, जीन्स में और टी शर्ट में आ जाऊं, हमारे एक बहुत अच्छा बताया जाता है बात में कि हमारा वस्त्र हमारा कर्म निर्धारित करता है।
हम्म। हम्म।
अगर मैं आज काला कोट पहन के आपके साथ बैठूंगा तो मैं एक एडवोकेट हूं।
करेक्ट।
अगर मैं आपके साथ आज इस वस्त्र में बैठा हूं जो पवित्र वस्त्र है, तो आज मैं एक astrologer, एक गुरु की पदवी पे बैठा हूं।
जी।
अगर मैं सफेद रंग का कोट पहन लूंगा तो मैं डॉक्टर हूं, मैं खाकी रंग की वर्दी पहन लूंगा तो डाकिया भी हो सकता हूं और पुलिस वाला भी हो सकता हूं।
<laughs>
ठीक है, तो आपके ऊपर है आप किस कपड़ों को पहनते हैं। इसलिए बोला जाता है, सिंपली एक बोला जाता है कि आप एक लेटर लिखिए बी, बी की डंडी रखें और बी को अलग लिखें। एक बहुत सिंपल एग्जाम्पल है।
हम्म।
आप इसको पढ़ोगे कि ये एम है, आई है, दो पहाड़ है, एक डंडी है।
हम्म। हम्म।
आप जजमेंट नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे?
करेक्ट।
क्योंकि उसके आगे पीछे कुछ भी नहीं है। जब यहां पर ए लग जाएगा और यहां पर सी लग जाएगा तो आप समझ पाएंगे कि ये ए, बी और सी है।
हम्म।
इसका मतलब आप उसकी जजमेंट कर पाएंगे कि आपकी संगति में रहने वाले लोग ये बता सकते हैं कि आप कैसे हैं। इसलिए कहते हैं कि अपनी संगति अच्छी रखनी चाहिए।